नमस्कार साथियों, आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। तो आज की हम हरियाणा जी की क्लास में करेंगे हरियाणा के राष्ट्रीय राजमार्गों के बारे में। तो आज हम देखेंगे राष्ट्रीय राजमार्ग। सबसे पहले हम देखते हैं कि हरियाणा में जो राष्ट्रीय राजमार्ग है इनका रख रखाव कौन रखता है, कि राष्ट्रीय राजमार्ग कहाँ का रख रखाव। तो सबसे पहले आपसे क्वेश्चन यही बनेगा कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग है इनका रख रखाव कौन रखता है, तो इनका आपका रखेंगे केंद्र सरकार। कौन सी? केंद्र सरकार इनका रख रखाव करेगी आपके राष्ट्रीय राजमार्गों का। कौन करेगी? आपकी केंद्र सरकार इनका क्या करेगी? रख रखाव करेगी इनका राष्ट्रीय राजमार्ग का। अब हम नंबर दो पे देखेंगे हमारे राजकीय राजमार्ग। ये कौन सी हमारे राजकीय राजकीय राजमार्ग। तो ये जो आपके राजकीय राजमार्ग है इनका रखरखाव कौन करता है? जो हरियाणा का लोक निर्माण विभाग है। कौन सा? हरियाणा का लोक निर्माण विभाग है। लोक निर्माण जो विभाग है वो इनका क्या करता है? रख रखाव करता है हरियाणा के राजकीय राजमार्गों का। अब उसके बाद में हम देखेंगे नंबर थ्री में हमारे जिला सड़कें, जिला सड़कें। तो इनका रख रखाव कौन करेगा? जो हमारे जिला के प्रमुख, जिला के जो प्रमुख लोक निर्माण विभाग है वो करेंगे इनके रख, जो रख रखाव। आप बोल सकते हो कि एक जिला है वो ही इनका क्या करेगा? रख रखाव करेगा। और उसके बाद में जो ग्रामीण सड़कें होती है आपके, कौन सी? ग्रामीण सड़कें। तो ये जो ग्रामीण सड़कें हैं इनका रख रखाव कौन करती है? तो आपकी पंचायत ही इनका क्या करेगी? रख रखाव करेगी। जो ग्रामीण सड़कें हैं इनका रख रखाव कौन करेगी? आपकी पंचायत करती है। तो आज की क्लास में हम देखेंगे हमारे राष्ट्रीय राजमार्ग। तो 2016 के आंकड़ों के अनुसार हरियाणा में 2482 किलोमीटर में फैले हैं आपके ये राष्ट्रीय राजमार्ग है, जो 2016 के आपके आंकड़ों के अनुसार 2482 किलोमीटर में फैले हैं आपके राष्ट्रीय राजमार्ग। तो अब हम देखते हैं आपके राष्ट्रीय राजमार्ग एक एक के बारे में।
तो इनका रख रखाव आपसे पूछे तो आपका आंसर क्या होगा? केंद्र सरकार इनका क्या करती है? रख रखाव करती है। अब हम देखेंगे सबसे पहले आपका NH nine, कौन सा आपका NH nine. ये जो NH nine है इसका वर्तमान नाम है, NH nine का वर्तमान नाम है, सॉरी ऐसे लिख देते हैं इनको, यहाँ पे होंगे इनके वर्तमान नाम, वर्तमान नाम, और यहाँ पे होंगे पुराने नाम, पुराने नाम। तो वर्तमान आपका हो जाता है NH nine और इसका पुराना नाम क्या था आपका? NH ten, इसको पुराने नाम के जाना जाता है। और ये हरियाणा क्या है, सबसे लंबा राजमार्ग है आपका NH nine, जो आपके दो सौ छियासी किलोमीटर है लंबा, और ये सबसे लंबा आपका राजमार्ग है आपसे सबसे लंबा यही है आपका। और ये आपके दिल्ली से फाजिलका तक है, दिल्ली से फाजिलका। अभी वर्तमान में HSSC ने ये क्वेश्चन पूछा था कि NH ten कहाँ से कहाँ तक जाता है, तो दिल्ली से फाजिलका तक जाता है। अब हम देखते हैं इस NH ten के बारे में कि हरियाणा के कहाँ कहाँ से गुजरता है ये। तो एक मैप बना लेते हैं, उसमें हम सभी राष्ट्रीय मार्ग को करते चलेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे हमारा ये हो जाता है सिरसा, कौन सा आपका सिरसा। स्टार्ट करते हैं NH nine से, जो आपका दो सौ छियासी किलोमीटर लंबा है। तो ये आपका सिरसा हो जाता है। सिरसा के बाद में ये आपके फतेहाबाद में, कहाँ पे आपके फतेहाबाद में NH nine की बात चल रही है। फतेहाबाद के बाद में NH nine आपका कहाँ पे जाता है, ये हिसार में, कहाँ पे हिसार में। हिसार के बाद में ये कहाँ पे जाएगा आपके आगे, रोहतक में। हिसार के बाद में कहाँ पे आपका रोहतक में, और रोहतक के बाद में आगे ये जाता है आपका झज्जर में, और झज्जर के आगे ये किस में मिल जाता है, ये आपकी है दिल्ली। तो इस दिल्ली में मिलता है ये आपका NH nine, जो कितना है आपका दो सौ छियासी किलोमीटर है। इसके बारे में ये आप याद रखना। और इस NH ये जो हरियाणा के छह जिलों से होकर गुजरता है। कितने जिलों से? छह जिलों से, एक दो तीन चार पाँच और एक आपका दिल्ली, सॉरी नहीं ठीक है ठीक है दिल्ली नहीं, हिसार के बाद में ये भिवानी, हिसार के बाद में भिवानी में जाएगा ये, भिवानी के बाद में ये होगा रोहतक में, रोहतक में, और रोहतक के बाद में ये आपका झज्जर में। तो यहाँ पे आप करो झज्जर है, ये आपका झज्जर में। तो ये हो गए हरियाणा के छह जिले, सिरसा, फतेहाबाद, उसके बाद में हिसार, उसके बाद में भिवानी, उसके बाद में रोहतक है, और उसके बाद में आपका झज्जर है। हिसार, भिवानी, रोहतक और झज्जर है। ये कितने हो जाएंगे आपके हरियाणा के छह जिलों से गुजरता है कौन आपका NH नाइन। इस प्रकार आप इसको मान सकते हो। ये हमारी हो जाती है दिल्ली। ये जो जिले हैं ये ऊपर नीचे हो सकते हैं, बस ये आपको समझाने के लिए है कि ये कौन से कौन से जिले से होकर गुजरता है आपका NH नाइन। तो ये हो जाते हैं आपके छह जिले, इनको आप याद रखना। यहां से गुजरता है आपका NH नाइन। उसके बाद में जो आपका NH पैंसठ है, कौन सा आपका NH पैंसठ है, उसका नया नाम NH एक सौ बावन है। आपका NH पैंसठ है, NH पैंसठ, जिसका नया नाम क्या है, NH एक सौ बावन, ये इसका नया नाम है। चलो इनके जो नए नाम है और पुराने नाम है वो एक सीक्वेंस में लिखा देंगे। पहले मैं आपको इनके सभी के बारे में बता दूं कि कौन सा राजमार्ग कहां से गुजरता है। तो अब हम बात करते हैं आपके NH एक सौ बावन से। तो ये भी NH एक सौ बावन हरियाणा के छह जिलों में से गुजरता है। तो इसके साथ में हम इसको भी कर लेते हैं। ये सबसे बड़ा हो गया दो सौ छियासी किलोमीटर। उसके बाद में NH एक सौ बावन कितने जिलों से गुजरता है आपके, तो ये भी छह जिलों से गुजरता है। और इसकी लंबाई कितनी है आपकी, दो सौ बयालीस किलोमीटर, दो सौ बयालीस किलोमीटर। तो ये आपका कहाँ से निकलेगा, तो ये आपका हिसार में जो यहाँ पे आपकी भिवानी है ये, तो यहाँ से स्टार्ट हो जाता है आपके भिवानी से। ये भिवानी इतना बड़ा है ना, इसलिए मैंने भिवानी इसको यहाँ पे रखा है। तो ये भिवानी से स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद में आपके हिसार, हिसार के बाद में आगे आपके ये जाएगा आपका जींद में। कहाँ पे, जींद में। जींद में जाने के बाद में आगे जाएगा आपका कैथल में। कौन सा आपका, कैथल। कैथल के आगे आ जाएगा आपका कुरुक्षेत्र, और कुरुक्षेत्र के बाद में ये जाता है आपके आगे अंबाला में। कहाँ पे आपका, अंबाला में। तो ये कितने हो गए, भिवानी, हिसार, जींद, कैथल, कुरुक्षेत्र, अंबाला। और इन छह जिलों में से कौन सा आपका राजमार्ग गुजरता है, तो NH एक सौ बावन इसका याद रखेंगे। NH एक सौ बावन है, ये हम लिख देते हैं यहाँ पे आपके NH एक सौ बावन कितने जिलों से गुजरता है, तो ये भी आपके छह जिलों से गुजरता है। और ये जो NH नाइन है ये हरियाणा का सबसे बड़ा है, ये भी कितने जिलों से गुजरते हैं आपके, तो छह जिलों से गुजरता है। तो ये हो गए हमारे दो। अब उसके बाद में हम आगे देखते हैं, आपका एक NH है तीन सौ बावन। कौन सा, NH तीन सौ बावन।
आपका NH तीन सौ बावन है वो आपके यहाँ से चलता है जींद से। ये हो गया आपका NH तीन सौ बावन, इसका नाम है पहले जींद में, जींद के बाद में आपका होगा रोहतक में। कहाँ पे? रोहतक में। रोहतक के बाद में होगा आपका झज्जर में। तो ये झज्जर है, ये थोड़ा यहाँ पे लिख देते हैं झज्जर। तो रोहतक के बाद में कहाँ पे जाएगा ये आपके? तो झज्जर में गुजरेगा। और झज्जर के बाद में ये आगे आपके कहाँ पे चला जाएगा ये? रेवाड़ी में। तो ये है आपका NH तीन सौ बावन। तो ये आप याद रखना, ये कहाँ पे हो गया आपका? जींद हो गया, उसके बाद में रोहतक हो गया, उसके बाद में आपका झज्जर हो गया, और उसके बाद में आपका हो जाता है रेवाड़ी। कौन सा हो गया ये आपका? NH तीन सौ बावन हो जाता है आपका। अब हम आगे देखते हैं कि आपका NH, जिसको NH आपका एक वन था और एक आपका NH two था, यहाँ पे दिखाई देता होगा आपको, मैं एक बार देख लेता हूँ, थोड़ा सा दिखाई नहीं दे रहा आपको। तो ये आपका NH nine हो जाता है, ये आपका NH एक सौ बावन है। तो आपका NH one और NH two, ये जो NH one है इसका नाम क्या है अब वर्तमान में NH चौवालीस, और इसका भी नाम क्या है NH चौवालीस। इन दोनों का नाम हो जाता है NH चौवालीस, वन और टू को मिला के। अब हम देखते हैं कि NH one और NH two ये कहाँ से गुजरते हैं। तो आपका NH one है ना, वो इधर से अंबाला से निकलेगा। कहाँ से? आपके अंबाला से। तो ये जो आपका हो जाता है अंबाला से, तो ये हो गया आपका अंबाला, यहाँ से निकलता है आपका NH forty four लिख लेते हैं, इसका नया नाम ही है NH forty four. Ambala के बाद में ये होगा आपका कुरुक्षेत्र में। कहाँ पे? ये जो कुरुक्षेत्र इतना बड़ा ये क्षेत्र है नहीं, ये आपका कुरुक्षेत्र में भी नहीं गुजरेगा, इसके साथ में कर लेते हैं हमें कुरुक्षेत्र, अंबाला कुरुक्षेत्र। उसके बाद में ये आगे जाएगा आपका करनाल में। कहाँ पे? करनाल में। करनाल के बाद में ये जाएगा आपके आगे पानीपत में, पानीपत में। पानीपत के बाद में ये जाएगा आपके आगे सोनीपत में। सोनीपत के बाद में ये दिल्ली में, और दिल्ली के बाद में ये आपका फरीदाबाद में, और फरीदाबाद के बाद में ये आपका जाएगा पलवल में। तो अब ये जो NH one है, ये NH one जो आपका अंबाला से लेकर ये जो सोनीपत है इसके जो बीच का क्षेत्र है इसको NH one बोला जाता था पहले, NH one. और ये जो फरीदाबाद से लेकर पलवल है इसको NH two के नाम से जानते थे, लेकिन वर्तमान में दोनों का नाम क्या कर दिया है, NH forty four कर दिया है दोनों को, NH forty four है। तो ये आप ध्यान में रखना।
तो ये आपके कहाँ से गुजरेगा? अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत और आपके सोनीपत से गुजरेगा। और ये जो आपका एन एच फोर्टी फोर है, ये कितने जिलों से गुजरते हैं आपके? तो ये पांच जिले हो जाते हैं आपके। अंबाला हो गया और कुरुक्षेत्र हो गया, यहाँ पे कुरुक्षेत्र और करनाल, पानीपत, सोनीपत, तो तीन और दो कितने हो जाते हैं आपके? पांच जिले हो जाते हैं। इन जिलों को आप याद रखना, आपसे डायरेक्ट पूछ सकता है कि एन एच फोर्टी फोर कितने जिलों से होकर गुजरता है। और उसके बाद में एन एच टोटल फोर्टी फोर, तो इसमें ये भी शामिल है आपके फरीदाबाद और पलवल। और एन एच वन या टू नाम दें तो इसके पास आपके अलग अलग हो गए, एन एच वन में फाइव और एन एच टू में टू हो जाते हैं। तो ये आपके फरीदाबाद है और पलवल में ये कौन सा गुजरेगा आपका? तो एन एच फोर्टी फोर ये ऐसे गुजरता है। तो ये इस पे हो जाते हैं आपके, ये दिल्ली, ये सोनीपत, ये पानीपत, ये करनाल और ये आपका कुरुक्षेत्र और ये आपका अंबाला। अब हम उसके बाद में देखते हैं कि एक आपका एन एच फोर्टी एट है, कौन सा? एन एच फोर्टी एट है, वो आपके निकाला गया है रेवाड़ी और गुरुग्राम में। कौन सा आपका? एन एच एन एच forty eight, तो इसका नाम क्या होगा? एन एच फोर्टी एट उसका नाम होगा। वो कहाँ से आपके? रेवाड़ी से जाता है और रेवाड़ी से आगे कहाँ पे जाएगा आपका? गुरुग्राम में, गुरुग्राम में। तो यहाँ पे जाता है आपका एन एच फोर्टी एट, तो ये आपका हो जाएगा एन एच फोर्टी एट। इसके बारे में ध्यान रखना कि एन एच फोर्टी एट आपका रेवाड़ी और गुरुग्राम में गुजरता है। कौन सा? एन एच फोर्टी एट। अब उसके बाद में हम आगे देखते हैं कि एन एच फोर्टी एट का आपका कहाँ पे हो गया? रेवाड़ी और गुरुग्राम में। कौन सा? एन एच फोर्टी एट। तो मैं आपको ये समझाता हूँ एन एच सात सौ नौ, इनको आप बिल्कुल शॉर्ट तरीके से याद रख सकते हो कि पहला आपका हो गया एन एच इकहत्तर, उसके बाद में आपका एन एच इकहत्तर ए हो जाता है, उसके बाद में आपका एन एच इकहत्तर बी। ये जो एन एच इकहत्तर है इसका नया नाम है आपका एन एच तीन सौ बावन, इसका नया नाम है एन एच तीन सौ बावन। और ये जो आपका एन एच इकहत्तर ए है इसका नया नाम है आपका एन एच सात सौ और नौ, और इसका यही नाम है एन एच इकहत्तर बी। तो एन एच इकहत्तर था वो आपके कहाँ से निकलता था? तो जींद, रोहतक और झज्जर और आगे ये रेवाड़ी में। उसके बाद में ये जो आपका एन एच सात सौ नौ है, कौन सा आपका एन एच सात सौ नौ जो आपका क्या है इकहत्तर ए है, वो आपके कहाँ से निकलेगा? तो वो आपके निकलेगा पानीपत से, और पानीपत के बाद में आगे सोनीपत, और सोनीपत के बाद में आगे ये जाएगा, मिलेगा आपका रोहतक में। तो बीच में यहाँ पे आपका कौन सा है? सोनीपत।
तो यहाँ पे एक बार जो मैप नहीं है, मैप में आप देखोगे तो बिल्कुल आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि आपके पहले निकलेगा पानीपत, पानीपत के बाद में ये जाएगा आपके सोनीपत, और सोनीपत में आगे जाएगा आपके रोहतक में। ये कौन सा आपका NH सात सौ नौ, NH सात सौ नौ हो जाता है। और ये हमारा जैसे इसका पुराना नाम क्या है तो NH इकहत्तर ए। अब उसके बाद में हम देखते हैं कि आपका NH इकहत्तर बी है, कौन सा NH इकहत्तर बी, तो ये निकलेगा आपका रेवाड़ी, गुरुग्राम और एक यहाँ पे आपका है नूह, और नूह के बाद में ये मिल जाता है आपके पलवल में। तो गुरुग्राम, उसके बाद नूह और उसके बाद में पलवल में ये कौन सा हो गया आपका NH इकहत्तर बी हो जाता है आपका। और रेवाड़ी से गुरुग्राम कौन सा था आपका, तो NH forty eight, इसका पुराना नाम कौन सा था, तो NH eight इसका पुराना नाम है, और ये हो गया NH इकहत्तर बी। तो अब आपसे पूछा जाएगा कि ये जो आपका कौन सा था, NH nine था आपका, NH nine, इस NH nine के अंदर कौन सा मिलता है आपका, तो NH सात सौ नौ भी इसमें मिलता है, NH तीन सौ बावन भी इसमें आके मिल जाता है। और ये जो NH सात सौ नौ है ये इसमें किस में मिल रहा है आपका, तो NH forty four में मिल रहा है, और यहाँ से पानीपत से निकाला गया है। और उसके बाद में आगे ये पूछे आपसे कि NH forty eight, तो ये कहाँ पे है आपका, तो रेवाड़ी गुरुग्राम में NH forty eight, जिसका पुराना नाम NH eight है। उसके बाद में आपसे पूछे कि NH इकहत्तर बी, तो रेवाड़ी, गुरुग्राम, नूह और पलवल में ये आपके यहाँ पे आगे जाके मिल जाता है, पलवल के अंदर है। तो ये थे आपके हरियाणा के राष्ट्रीय राजमार्ग। अब उसके बाद में हम कुछ एक दो क्वेश्चन है उनके बारे में देखेंगे कि आपका एक है NH इक्कीस ए, कौन सा NH इक्कीस ए है, वो आपके कहाँ पे है, वो आपके पंचकुला में है। तो यहाँ पे कौन सा आपका पंचकुला, तो इस पंचकुला में कौन सा आपका NH इक्कीस, वो कहाँ पे आपके पंचकुला में, कौन सा NH इक्कीस कहाँ पे आपके पंचकुला में है। ये NH इक्कीस ए है, ये आपके NH इक्कीस ए है, ये कहाँ पे आपके पंचकुला में। अब उसके बाद में देखते हैं कि NH बाईस कौन सा NH बाईस, तो ये आपके अंबाला और पंचकुला में है। तो अंबाला और पंचकुला को जो मिलाने वाला है ये कौन सा हो जाता है आपका, तो ये होगा NH बाईस होगा, जिसका नया नाम क्या रखा है NH five, इसका नया नाम रखा है NH five का, जो अंबाला और पंचकुला को मिलाता है। उसके बाद में हम देखते हैं आगे आपके कि NH बहत्तर, NH बहत्तर तो वो भी कहां पे आपके अंबाला में है, NH बहत्तर, NH बहत्तर ये भी कहां पे आपके, तो ये भी आपके अंबाला में है NH बहत्तर। और एक आपका अंबाला में कौन सा गुजरता है आपका, तो NH एक सौ बावन, ये भी अंबाला में गुजरता है। और उसके बाद अंबाला और पंचकुला को जो मिलाता है वो कौन सा है आपका, तो NH बाईस है। और पंचकुला में से गुजरता है वो कौन सा आपका, NH इक्कीस ए है, वो कहां से गुजरता है आपके, पंचकुला से गुजरता है। और NH एक तिहत्तर है आपका, कौन सा, NH तिहत्तर, जो आपके यमुनानगर, अंबाला और पंचकुला को जोड़ता है, NH तिहत्तर। जैसे यह आपका यहाँ पे हो जाता है आपका यमुनानगर, कौन सा, यमुना नगर, तो इनको जोड़ता है आपके पंचकुला हो गया, एक अंबाला हो गया, एक यमुनानगर हो गया। ये आपका कौन हो, कौन सा हो जाता है, NH तिहत्तर हो जाता है आपका, कौन सा, NH तिहत्तर, पंचकुला, अंबाला और आपके यमुनानगर, NH तिहत्तर। और इसी के साथ में आपका एक है NH तिहत्तर ए, NH तिहत्तर ए, और ये भी कहां पे गुजरता है, तो ये भी आपके यमुनानगर में है। अब ये जो सारी बातें हैं, इन सारी बातों को आप एक बार दोबारा से देखो, इनसे क्वेश्चन किस प्रकार पूछा जाएगा। इनसे क्वेश्चन इस प्रकार पूछा जाएगा कि हरियाणा का कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है जो हरियाणा से ही शुरू होता है और हरियाणा में ही आपका खत्म होता है। तो आपने देखा कि पंचकुला है, ये पंचकुला से स्टार्ट होता है, पंचकुला में खत्म होता है, वो आपका कौन सा है, NH इक्कीस ए है, वो आपके कहाँ पे पंचकुला में शुरू होता है और पंचकुला में क्या होता है आपके खत्म में हो रहा है, कौन सा, NH इक्कीस ए। उसके बाद में आपका NH जो बहत्तर है और तिहत्तर है और तिहत्तर ए, NH आपका बहत्तर, NH तिहत्तर और NH तिहत्तर ए, इसके साथ में आप ये भी लिख लो NH तिहत्तर और NH बहत्तर। ये जो राष्ट्रीय राजमार्ग है ये हरियाणा में शुरू होते हैं और हरियाणा में क्या हो जाते हैं, ये खत्म हो जाते हैं आपके NH तिहत्तर ए, NH तिहत्तर और NH बहत्तर। तो इनके बारे में आप ध्यान में रखना। और एक ही राष्ट्रीय राजमार्ग से एक क्वेश्चन और पूछा जाएगा कि हरियाणा का ऐसा कौन सा जिला है जिससे कोई भी राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं गुजरता, तो वो आपका आंसर होगा महेंद्रगढ़। महेंद्रगढ़ से कोई भी राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं गुजरा है, बाकी सभी जिलों से कोई ना कोई राष्ट्रीय राजमार्ग गुजर रहा है। तो अब ये राष्ट्रीय राजमार्ग है, इसमें हमने देखा सबसे बड़ा था हमारा NH nine, तो इसमें सबसे छोटा कौन सा होगा हमारा, तो वो होगा NH sixty four. कौन सा, NH sixty four, ये क्या होगा, सबसे छोटा होगा। और ये जो सिरसा में जो डब्बा वाली है उसके सीमा को छूता है मात्र पांच किलोमीटर, तो ये हो जाता है सबसे छोटा। तो इस छोटे के बारे में आप ध्यान में रखना, फाइव किलोमीटर, कई बुकों में इसको सिक्स किलोमीटर भी लिख रखा है। ये है सबसे छोटा आपका NH six four है। किसको छूता है ये, तो ये आपके जो डब्बा वाली है उसको छूता है।
तो अब ये हम आगे देखते हैं इन राष्ट्रीय राजमार्गों के बारे में, जो आपके कौन सा है, जो आपके दिल्ली गुरुग्राम एक्सप्रेस है। कौन सा? ये जो आपकी दिल्ली है और ये जो गुरुग्राम है, ये जो आपकी एक्सप्रेस बनाया गया है, दिल्ली गुरुग्राम से जो एक्सप्रेस बनाया गया है, इस एक्सप्रेस की जो शुरुआत है वो कब हुई थी? कौन सा आपका? दिल्ली गुरुग्राम एक्सप्रेसवे, ठीक है। तो इसकी शुरुआत होती है आपकी 23 जनवरी 2008 को इसकी शुरुआत हुई थी आपकी। कौन सी? दिल्ली से लेकर गुरुग्राम जो एक्सप्रेस वे बनाया गया है 23 जनवरी 2008 को ये बना था। कौन सा आपका? दिल्ली गुरुग्राम एक्सप्रेसवे। और ये जो आपका एशिया का जो सबसे बड़ा आपका टोल प्लाजा है, एक बार आपने क्वेश्चन देखा होगा कि एशिया का जो सबसे बड़ा टोल प्लाजा है वो हरियाणा में किस एक्सप्रेस के अंदर है, तो उसका यही आंसर अच्छे से माना था। दिल्ली से लेकर जो गुरुग्राम है इस पर 32 लेन का टोल प्लाजा बना हुआ है। कितने लेन का? 32 लेन का जो टोल प्लाजा है वो यहीं पर बना हुआ है आपका, इसी एक्सप्रेस वे पे। उसके बाद में आपसे एक और पूछता है कि कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे, कौन सा आपका? कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे। ये जो एक्सप्रेसवे है ये हरियाणा के जो कितने एक्सप्रेसवे के साथ जुड़ता है, KMP, तो ये आपके NH one, कौन सा आपका? NH one, ये वाला NH one आपका। उसके बाद में आपका NH two, ये आपका NH one और NH two, NH eight और NH ten को ये जोड़ता है। तो कौन सा आपका? ये आपका NH two हो गया, ये आपका NH one हो गया, और ये आपका NH nine हो गया, और ये आपका NH eight हो गया। तो इनको KMP कौन किन किन को जोड़ता है आपके, तो आप याद रखोगे आपके NH one का और NH two को और NH nine को और NH आपके एट को। तो ये जो नाइन है इसका जो पुराना नाम नया नाम वो भी पूछते हैं, तो NH जो नाइन है इसका पुराना नाम NH ten है, और जो NH eight है इसको NH forty eight के नाम से बोलते हैं हम, NH forty eight है। तो इनको जोड़ता है ये कौन सा? KMP Kundli Manesar Palwal expressway, Kundli Manesar Palwal expressway, तो इनको ये जोड़ता है। आपको एक ये क्वेश्चन याद रखना है। उसके बाद में आपसे पूछा जाएगा KMP, कौन सा? KMP, KMP इसको बोलते हैं पश्चिमी परिधीय एक्सप्रेसवे। कौन सा? पश्चिमी परिधीय एक्सप्रेसवे। ये जो पश्चिमी परिधीय एक्सप्रेसवे है ये आपके कहां से निकाला गया है? ये आपके सोनीपत से निकाला गया है। कहां से? ये आपके तो हरियाणा के जो कुंडली सोनीपत है वहां से निकाला गया है। NH एक से क्या होता है, ये प्रारंभ होता है और ये आपके मानेसर होते हुए और पलवल NH टू में जुड़ता है। कौन से आपके पलवल NH टू में जुड़ता है। तो ये कौन सा हो गया, जैसे इसको आप समझो, ये जो यहाँ से दो निकल गए हैं, एक तो आपका पूर्वी का और एक आपका पश्चिमी का। तो ये हिस्सा आपका कौन सा है, ये आपका हिस्सा पूर्वी जो पश्चिमी हिस्सा है, और इससे परे वाला हिस्सा कौन सा है आपका, तो वो पूर्वी हिस्सा है। जो पूर्वी हिस्सा है उसके साथ आपकी कौन सी नदी लगती है, यमुना नदी लगती है, उसे आप याद याद रख सकते हो। तो यहाँ से निकाला गया ये सोनीपत से, सोनीपत के बाद में मानेसर, और मानेसर होता हुआ ये कहाँ पे गुजरेगा, आपका पलवल में मिलेगा। तो ये यहाँ से आपसे पूछेगा NH, ये आपका कौन सा था, वन था, और ये क्या NH आपका टू हो गया। तो ये हो गया आपका पश्चिमी परिधीय एक्सप्रेसवे KMP Kundli Manesar Palwal, जो आपका 135 किलोमीटर लंबा है। तो ये है आपका पश्चिमी। ये क्यों निकाला गया, क्योंकि जो दिल्ली का क्षेत्र है, इस दिल्ली के क्षेत्र में जो परिवहन है उनकी जो जाम वगैरह वो न लगे, इसलिए यहाँ से निकाला गया आपके सोनीपत और मानेसर और पलवल में। तो ये हो गया आपका KMP Kundli Manesar Palwal, जिसको पश्चिमी परिधीय एक्सप्रेसवे नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार इसके पूर्व में निकाला गया है कि पूर्वी प्रक्षीय पूर्वी परिधीय एक्सप्रेसवे, वो कहां से, तो कुंडली से शुरू होकर जो आपका नोएडा गाजियाबाद होता है, जो फरीदाबाद में मिलता है, जो आपके सोनीपत से निकलता हुआ इधर नो, नोएडा हो गया आपका, गाजियाबाद हो गया, और ये आपके जो फरीदाबाद है यहाँ पे आकर मिलता है। तो आप इनको ये याद रखना कि जो आपका पूर्वी जिला है, जो आपका पूर्वी परिधीय एक्सप्रेस वे है, वो तो आपके मिलेगा फरीदाबाद में, और जो आपके पश्चिम वाला हिस्सा है वो आपके कहाँ पे मिलता है, तो वो आपके मिलता है आपके पलवल के अंदर। उसके बाद में उसकी लंबाई भी पूछी जा सकती है आपको, जिस प्रकार इसकी लंबाई 135 है उसी प्रकार इसकी लंबाई कितनी है आपकी, 105 किलोमीटर उसकी लंबाई है। ये HSSC ने एक बार पूछा था कि पश्चिमी परिधि है उसकी लंबाई कितनी है, तो 135 किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो ये था हमारा हरियाणा का राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो इसको एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही बनेगा कि हरियाणा का जो राष्ट्रीय राजमार्ग है इसकी संख्या कितनी है, तो जो 2016 का आंकड़ा है उसके अनुसार इसकी दो हज़ार चार सौ बयासी दो हज़ार चार सौ बयासी किलोमीटर क्षेत्र में ये क्या हुआ है, ये फैला हुआ है हमारे राष्ट्रीय राजमार्ग है। इन राष्ट्रीय राजमार्गों का जो रख रखाव है वो कौन करता है, तो आपके जो केंद्र सरकार है इनका रख रखाव करती है। अब आपसे सेकंड क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हरियाणा का सबसे लंबा नैशनल हाईवे यानी कौन सा है, तो वो आपका होगा NH नाइन है। ये आपका सबसे क्या है, लंबा है आपका।
उसके बाद में आपसे पूछे हरियाणा का सबसे छोटा, तो NH चौंसठ क्या आपका सबसे छोटा है। NH जो सिक्स है, जो एन सॉरी NH जो नाइन है वो कितने जिलों से होकर गुजरता है, तो आपके छह जिलों से गुजरता है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो NH नाइन है निम्नलिखित में से कौन से जिले से नहीं गुजरता, तो ये जो छह जिले हैं आपके सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, उसके बाद में रोहतक, उसके बाद में जो झज्जर है, ये नाम देकर आपको किसी अन्य नाम भी दिया जा सकता है और पूछा जा सकता है कि इनमें से किसके अंदर ये नहीं गुजरता, तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद में ये आपका सबसे छोटा हो जाता है। ये आपके कहाँ पे गुजरेगा, जो सिरसा का जो डब्बा वाले क्षेत्र है उसमें से गुजरता है। ये आपके तो मात्र पाँच किलोमीटर है, कई बुकों में आपको छह किलोमीटर भी देखने को मिलेगा। और उसके बाद में जो एक आपका NH एक सौ बावन है, ये भी NH बावन है, आपके छह जिलों से गुजरता है। तो ये भिवानी से इधर जो रास्ता नहीं यहाँ से निकलेगा ये, उसके बाद में भिवानी, उसके बाद में हिसार, फिर जींद, फिर कैथल, कुरुक्षेत्र, उसके बाद में आपके अंबाला में ये चला जाता है। उसके बाद में NH तीन सौ बावन जिसको हम कैथल के नाम से जानते हैं, और ये आपके कैथल, उसके बाद में रोहतक, उसके बाद में झज्जर, उसके बाद में ये रेवाड़ी में मिलता है। उसके बाद में देखते हैं कि आपका NH इकहत्तर ए, कौन सा NH इकहत्तर ए जो हम सात सौ नौ के नाम से जानते हैं, वो आपके रोहतक, सोनीपत और पानीपत से में निकलता है। उसके बाद में NH इकहत्तर बी वो आपके रेवाड़ी, गुरुग्राम, नूह और पलवल में मिलता है। उसके बाद में NH एट या NH फोर्टी एट है तो वो आपके रेवाड़ी और गुरुग्राम में। उसके बाद में आपका NH वन या NH two, NH two आपके फरीदाबाद और पलवल में, NH वन आपके तो पंचकुल अंबाला में, उसके बाद में कुरुक्षेत्र में, उसके बाद में करनाल, उसके बाद में पानीपत, उसके बाद में सोनीपत है, और ये आपके दिल्ली, फरीदाबाद और पलवल में निकलता है आपका NH फोर्टी फोर जिसको NH वन के नाम से जानते हैं। उसके बाद में आपका NH बहत्तर, कौन सा NH बहत्तर, तो वो आपके कहाँ पे है, अंबाला में। उसके बाद में NH twenty twenty one A यानी NH इक्कीस ए वो आपके कहाँ पे है, पंचकुला में। और पंचकुला और अंबाला में एक नैशनल हाईवे और गुजरता है आपका NH बाईस है। और उसके बाद में आपके जो पंचकुला, अंबाला और यमुनानगर इनमें गुजरता है आपका NH तिहत्तर है। तो ये है हमारे NH हो गए। उसके बाद में आपके आपका हो गया कुंडली, मानेसर है, पलवल है, जो आपको जो पश्चिमी परिधि एक्सप्रेस के नाम से जाने जाते हैं, जिसकी लंबाई 135 किलोमीटर है, वो आपके सोनीपत से शुरू होकर मानेसर, मानेसर के बाद ये पलवल में जाके मिल जाता है। और इसी प्रकार जो पूर्वी हिस्सा है वो आपके सोनीपत से निकलकर ये आपके दिल्ली जो गाजियाबाद होकर वही आपके फरीदाबाद में मिल जाता है। तो ये है हरियाणा के राष्ट्रीय राजमार्ग। अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे जो राजकीय राजमार्ग है उनके बारे में, और इनके जो वन लाइनर छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।